और जो हमारे यहाँ रस्सी बनाई जाती है ना, वो बनाई जाती है पुरानी पुरानी साड़ियाँ हो गई, धोतियाँ हो गई। तो अभी क्या करते हैं, घी भी आ चुका है तो ग्वालथिया का आनंद लेते हैं। क्योंकि यहाँ से कलियो लेके जा रहे हैं।
ए तीसरा मैच।
आँख नाक से सब जगह से पानी निकलना शुरू हो गया है। वो एक कट्टा ये भरा हुआ है, एक ये है, एक ये है, मतलब बहुत अरबी है हमारी। अगर माल्टा किसी को चाहिए तो आ सकता है, लेके जा सकता है। ओ भाई, आज बताने वाला हूँ आपको कद्दू वाली कड़ी। लाल पीले हो गए बाबू जी भी।
ऐसे खाने में मजा आएगा ना ऐसे। अच्छा वो ने खा लिया है।
हाँ ना ये तो
हाँ, क्या? क्या हुआ?
हेलो दोस्तों, नमस्कार, क्या हालचाल। मैं हूं प्रमोद रावत और आप सभी का स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में एक नए शानदार ब्लॉग के साथ। दोस्तों आज के ब्लॉग की शुरुआत हो रही है 11 बजे, क्योंकि जब से मैं यात्रा से घर आया हूं रात को आ रही बहुत तगड़ी वाली नींद, तो एडिटिंग नहीं हो पा रही। तो सुबह उठ के अभी एडिटिंग कंप्लीट की, उसके बाद वीडियो अपलोड पे लगा दी है और अब जाके आप लोगों के बीच में हाजिर है एक नए शानदार ब्लॉग के साथ। और आज के मौसम की बात की जाए तो आज का मौसम बहुत शानदार है, आसमान में एक भी बादल नज़र नहीं आ रहा है। और सामने मैं आपको दिखाऊं तो ये आप देख सकते हैं हिमालय पर्वत की खूबसूरती, जो कि मैं हमेशा आपको दिखाता रहता हूँ। और अंदर वाले कमरे जहां आजकल खाना बना रहे हैं वो बड़ा, वहाँ के आपको हाल दिखाए जाए तो यहाँ पर बापूजी हैं।
हेलो गाइस।
हेलो गाइस, और बापूजी यहाँ पर खाना बना रहे हैं। तो आज हरी सब्जी और यहाँ पर भात रखा हुआ है। और क्या बन रहा है?
कढ़ी बनाएंगे थोड़ा।
अच्छा कड़ी।
हाँ।
तो आज खाने में कड़ी चावल और स्वादिष्ट सी हरी सब्जी बनने वाली है। और बापूजी यहाँ पर खाना बनाते बनाते मंडवे की रोटी का आनंद ले रहे हैं और रोटी खा रहे हैं, दूध की मलाई और साथ साथ में जो सब्जी बताई थी, कौन सी सब्जी?
लच्छी
पितला छिमी, या छिमी भी बोलते हैं कई लोग। तो अलग ही मज़ा है इसका भी, मलाई में रोटी खाने का भी है। ओ भाई आग लग गई। <laughs> भाई साहब अंदर इतना ज़्यादा धुआं हो रहा है ना कि देखो आँख नाक से सब जगह से पानी निकलना शुरू हो गया है। और ऐसा लग रहा होगा जैसे किसी ने मेरी ढंग से धुलाई किया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ओह अंदर बहुत धुआं हो रहा है। और हमारे भोटू के हाल देखिए, क्या मस्त सो के धूप का आनंद ले रहा है। भोटू भोटू <laughs> नींद नहीं खुल रही है। और बैलों को लेके भाई साहब भी घर पहुंच चुके हैं और खा रहे हैं नारंगी, वो भी अपने आप। थोड़ा हमें भी दे दीजिए, थैंक यू। तो धीरे धीरे कदमों से माँ भी घर की ओर पहुंचती हुई।
तो मैदान में बोलवा।
<laughs> और भाई साहब बोल रहे मैदान में आओ बोल। <laughs> आज शायद माँ और पापा की धुसी होने वाली है, है कुछ ऐसा। तो जैसे ही माँ अब हाथ पैर धोती है उसके बाद युद्ध दिखाते हैं माँ और पापा का आपको।
गृह युद्ध। कभी कभी एक गृह युद्ध से मुझे याद आ रहा है, एक प्रश्न आता था दस, नौवीं या दसवीं में कि गृह युद्ध क्या होता है। बोल तो किसी ने ऐसा जवाब लिखा हुआ था, घर में चलने वाले युद्ध को गृह युद्ध कहते हैं। वो हमारे भाई साहब थे ऐसे लिखने वाले।
जो युद्ध हमारे घर में माँ और पापा के बीच होता है।
<laughs> उसको बोल गृह युद्ध कहते हैं। ये लिख के आए थे भाई साहब कुछ ऐसे अपने टाइम पे ना। और हमने जो आपको रेठू बताया था ना उस दिन तो उस कद्दू से हमने इतने सारे बीज निकाल दिए हैं। अगली बार इसी को हम बोएँगे और साथ साथ में कुछ यादगार पल भी है इसमें, जो आपको ये परात पे ना पूरे छेद नज़र आ रहे होंगे। तो ये हमारे भांजे साहब ने करवाए थे अपने नाना से, बोले तो हमारे बापूजी से किस दिन दीपावली के दिन, साल नहीं, एक दो साल हो गए हैं। तो हम अनार और चरखी इसमें चला रहे थे और एक अनार ऐसा जला कि सीधे छेद हो गया।
क्या
<laughs> तो यहाँ पर हम सोच रहे थे युद्ध होंगे, लेकिन युद्ध की जगह यहाँ पर प्यार प्रेम वाली बातें हो रही है।
ना ना
<laughs> है वो?
ना ना क्या कैसे कैसे वो कर झूठ
है? है? <laughs> युद्ध होना शुरू हो गया धीरे धीरे। युद्ध और प्यार क्या हो रहा कुछ पता ही नहीं चल रहा है।
अरे ना बोले तो
है वो?
तो बिंग बिंग छा होने का लिया
ना ये तो कोपरा गिटाऊ केला माहिती
हाँ क्या खबर क्या खबर क्या कहीं काम है किधर काम
दार बिन वालो
दार पीनो
ये भाई, ये हो रहा है गृह युद्ध, है?
ते नमकीन।
किरे दार दार नो तो
ऐसा भी होता है।
बोलू तुम्ही ब्यायले बोता दर दर
दिमाग खराब मेरे को यार
तो यहाँ गृह युद्ध जो है वो आसानी से टल गए हैं बाबा। तो अभी मम्मी पापा के साथ मस्ती करने के बाद एक बार फिर हम आ चुके हैं अपने पहाड़ी किचन हटी मनी। आजकल का पहाड़ी किचन हमारा वबरा भीतर है। अभी आपको मैंने दिखाया था यहाँ पर हरी सब्ज़ी और हम भात बना रहे थे। उसके बाद आज स्पेशल यहाँ पर बनने वाली है कड़ी। अभी तक आपको मैं मुंगरी वाली कड़ी दिखा चुका हूँ, ककड़ी वाली कड़ी दिखा चुका हूँ और आज बताने वाला हूँ आपको कद्दू वाली कड़ी। कद्दू की सब्ज़ी आपने सुनी होगी और परसों मैंने कद्दू का रेठू भी आपको बताया था, लेकिन आज थोड़ा स्पेशल कद्दू की कड़ी बनने वाली। और जो आसान कड़ी होती है वो कुछ ऐसे बनती है कि मतलब हम इसमें ना तुड़का मारते हैं ना कुछ मारते हैं, बिल्कुल इसमें थोड़ा आटा डालना है, बेसन भी नहीं डालते हम, और उसमें जो छाछ होती है वो डालनी है। और जो कद्दू की कड़ी बनेगी तो सबसे पहले जो कद्दू है उसको कद्दूकस करके बारीक किया जाएगा, जो कि अभी बापूजी कर ही रहे हैं। तो जो कद्दू का टुकड़ा था बापूजी ने उसको कद्दूकस कर दिया है। बस अब लास्ट में ये बाहर का जो कवर होता है छिलका वही बच चुका है। और कद्दूकस करने के बाद ना जो कद्दू होता है वो कुछ ऐसे बन जाता है। ये देखो बिल्कुल मुलायम सा मक्खन के जैसे। तो अभी जो नॉर्मल कड़ी है तो बापूजी ने उसमें डाल दी है हल्दी और थोड़ा थोड़ा मसाले और नमक। और अब इस कड़ी को आराम से थोड़ा उबलने देंगे, जो मसाला है वो मिक्स होने देंगे। उसी के बाद जो अभी हमने कद्दू कस करके रखा हुआ है कद्दू उसको डालेंगे। अगर ऐसे ही में डाल देंगे तो जो हमारी छाछ है वो फट भी सकती है और जो हमारा कड़ी बनाने का सपना है वो पूरा ख़राब भी हो सकता है, इसीलिए उसको अच्छे से उबलने देते हैं। तो जो कड़ी है वो अच्छी तरह से उबल गई है तो इसमें अब हम डालने वाले हैं ये चीज़ जो हमने अभी आपको दिखाया कद्दूकस किए हुए कद्दू। यह तो इसको देखते ही मुंह में पानी आ रहा है, तो सोचिए खाने में क्या मज़ा आएगा।
लाल वाली कड़ी बनेगी आज। <laughs> वैसे कलर तो पीला ही आएगा ऐसा भी। तो कड़ी थोड़ा कम हो गई है, इसी वजह से इसमें थोड़ा पहाड़ी की जड़ से पानी निकाल के थोड़ा पानी डाला जा रहा है और इसकी जो मात्रा है उसको बढ़ाया जा रहा है अपने बापूजी के द्वारा। और कड़ी बनाते बनाते ना बापूजी की हालत देखिए क्या हो गई है।
पसीना आ गई पसीना।
<laughs> लाल लाल पीले हो गए बापूजी भी।
आहा ऐसे खाने में मज़ा आएगा ना ऐसे।
<laughs> पसीना देखो कैसे तर तर गिर रहा है बापूजी के चेहरे पे।
अरे ये देखो अब लाओ इसमें हरा हरा धनिया लाओ जाओ।
हरा धनिया लाओ बल। हरा धनिया भी हम नहीं लेके आ सकते क्योंकि माँ बोलेगी तूने पूरे जड़ी से उखाड़ दिया तो फिर गाली खानी पड़ेगी। तो इसीलिए माँ को बोलते हैं लाती है तो ठीक है, नहीं तो क्या बोल सकते हैं। तो मैं बोल रहा था धनिया निकालने के लिए माँ जाएगी, लेकिन दोनों आ चुके हैं, माँ भी और बापूजी भी। बापूजी सामने धनिया निकाल रहे हैं, लेकिन माँ कुछ और ही दिखा रही है मुझे।
ये दे मैं तो मैं तो यार चार पाँच हज़ार
ये देख सकते हैं आप। <laughs> तो यहाँ काफ़ी लंबा बड़ा छेद हो रखा, सुरंग बोल सकते हैं आप। चलो नीचे इसे दिखा देते हैं आपको। ये वही डोर भी लगनी खोटो ना टूट। ये देखो, एक यहाँ अंदर है, एक यहाँ है, एक यहाँ है। तो जितने भी आलू उलू थे सारे यही खाते रहते हैं। और मम्मी का प्लान बन रहा था कि जो अरबी हुई है वो खड्डों में रखते हैं। कैसे रखते हैं वो जब वीडियो बनेगी तो उसके लिए अलग बता ही दूँगा आपको। पर इसी खेत में सोच रहे थे, लेकिन नहीं लगाना अपनी।
नहीं देखो तो मौसम।
<laughs> तो अगर यहाँ अगर लगा भी देते हैं, हम खड्डे के अंदर डाल भी देते हैं तो फिर हमको एक भी नहीं मिलेगा, तो क्या फ़ायदा है। उससे अच्छा हम अपने अंदर ही रखेंगे।
अंदर अंदर खा लेगा
हाँ। और ये हैं हमारे बापूजी जो कि धनिया निकाल रहे हैं, और धनिया पे भी पता नहीं क्या निकाल रहे हैं। हैं?
इसकी जड़ तोड़ रहा हूँ ना मैं।
अच्छा, जड़ भी निकाल दी।
अभी छोटा है ना ये धनिया।
और मेरे को तो बोल रहे थे तुम जड़ निकालोगे, अपने आप क्यों निकाली जड़?
तुम्हारे पास का नहीं था ना।
<laughs> अच्छा।
जहाँ पे ज़्यादा उगा हुआ है ना उसको वो कर रहा हूँ मैं।
हाँ
बीच बीच का निकाल के तब क्या होगा बड़ा।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, मतलब पापा छांटा कर रहे हैं उनको, इसीलिए पापा ने जितने हो सके जड़ी से उखाड़ दिए हैं। और हम तो वापस छत में आ गए, लेकिन माँ अभी भी वहाँ ढूंढ ही रही है। देखो मतलब जहाँ जहाँ माँ जा रही है, माँ आपको नए नए खड्डे, नए नए मूसों चूहों के छेद नज़र आ रहे हैं। तो मूसों ने भी बर्बाद कर दिया हमारी खेती। <laughs> और वहाँ सामने से भी चाची भाई साहब सब लोग देख रहे हैं।
ये तब पोया।
और जो मैं अरबी की बात कर रहा हूँ ना खड्डे के अंदर डालने के लिए, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो एक कट्टा ये भरा हुआ है, एक ये है, एक ये है, मतलब बहुत अरबी है हमारी। ये वाली जो अरबी है ये हमको सर्दियों के लिए बचा के रखनी है, तो कैसे बचाएं अभी तो कुछ पता नहीं चल रहा। अगर ऐसे चूहे नज़र आते रहेंगे तो फिर तो डर लग रहा है इनको खड्डे में डालने के लिए, लेकिन देखते हैं क्या होता है। अभी तो खाना बन गया है, तो सबसे पहले खाना खाने चलते हैं। और मैं अपने छत में वीडियो बना रहा हूँ और यहाँ देखिए छतों से देख रहे हैं कि क्या कर रहा हो। तो खाना बिल्कुल तैयार है और खाने में क्या बन रहा था वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। कद्दू वाली कड़ी है, हरी सब्जी है, हरी मिर्च है, और इधर तो सबने सपोड़ना शुरू कर दिया है यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो चलो सबसे लास्ट में मैं ही खाता हूँ क्योंकि थोड़ा वीडियो बनाना भी होता है और मक्खी भी आ गई।
दोस्तों अभी कद्दू वाली कड़ी खा के मज़ा आ गया। आप लोगों को भी मैं ज़रूर बोलूँगा कि अगर आप नॉर्मल कड़ी खाते हो तो कभी कद्दू डाल के कद्दू वाली कड़ी खाना मज़ा आ जाएगा। दोस्तों खाना खा के हम अपने छत में आए थे और उस टाइम से हम यहीं पे थे, लेकिन अभी धूप गायब हो चुकी है तो अब छत से नीचे जाने का समय आ चुका है। और यहाँ नीचे छत में मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पर दोनों चाचियों के द्वारा रस्सी का निर्माण किया जा रहा है और हमारे पहाड़ों में कैसी रस्सी बनाई जाती है। और चाची बोल रही दूर से मत दिखावल, यहाँ नज़दीक आ। और जो हमारे यहाँ रस्सी बनाई जाती है ना, वो बनाई जाती है पुरानी पुरानी साड़ियाँ हो गई, धोतियाँ हो गई, तो उसी की रस्सी यहाँ पर भी बन रही है। और एक रस्सी मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पर बन के तैयार हो रखी है, एक नहीं बल्कि दो। की काम है चीनी।
खंडा पलान
और जो बहुत पहले हमने वीडियो बनाई थी उसमें बताया भी था मैंने आपको, जो कंडा होता है ना, जो उस पर काखे लगाते हैं, तो काखे लगाने से पहले कहना लगाने पड़ते हैं साइड में, उसके लिए ही ये चीज़ें बन रही है। तो उस वीडियो पे आपका बहुत प्यार आया था, लगभग तीन चार लाख आदमियों ने वो वीडियो देख ली थी। तो इस वीडियो को भी उससे ज़्यादा पहुंचाने का काम आप लोगों का है, हमारा तो बस बताने का है। और ये वाली जो चाची है ना, ये बहुत कम आपको वीडियो में नज़र आती होगी, क्योंकि चाची कहीं जाती नहीं, गाँव में अपने ही घर पे बैठी रहती है। और आज यहाँ पर आई है किस वजह से, क्योंकि जो ये रस्सी बन रही है वो ये चाची की बन रही है।
तबे तो यार यार क्या
तो चाची बोलती कुछ नहीं है, बस हंसती रहती है।
मुस्कुराती रहती है।
चाची की मुस्कान बहुत अच्छी है भाई। <laughs> इसी बात पे एक लाइक बनती है। चाची तो कई बार दिखती रहती है, ज़्यादा क्या दिखाना चाची को। तो तो चाची को अवल एक काम ये है कि मुझे ये बांटना है, बोले तो इस रस्सी को बनाने का काम भी है।
ज़रूरत है नहीं।
तो इस फ़ोन को थोड़ा मैं जेब में रखता हूँ, बनाने के बाद मिलते हैं आपको। तो ये देखिए रस्सी बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है और जो मेरे पास था वो ये वाला था और जो चाची वाला ये हिस्सा था, तो जिसके पास कम रहता है वो बनता है चोर।
ये चाची वाला चोर हो गया।
तो चाची चोर बन चुकी है और मैं बन गया वल पुलिस।
तिन्नी रस बणी ना
और चाची का रिकॉर्ड है वल, जितनी भी रस्सी बनाती है तो हमेशा चोरी बनती है। <laughs> बचपन से शायद छोटे बेली तो नहीं छोड़ दीजिए। <laughs> छक वाल। तो चाची बचपन में और बहुत जो गुड़ गुड़ होते ना भेली, उसको चोड़ती रहती थी, तो हमारे काम भी वही थे, लेकिन आज हम बच गए। और जिस छत में अभी हम रस्सी बना रहे थे ना, तो यहाँ पर चाची ने दुकान खोल रखी है। तो ये है हमारे मतलब जो गाँव में हो रखी है ये वाली राजमा, और ये काले भट्ट भी चाची के ससुराल से आ रखे नहीं माई <laughs> मायके से।
ससुराल से नहीं।
अब कंफ्यूज होता रहता ना, जिस दिन अब मेरा ससुराल होगा तभी पता चलेगा क्या होता है ससुराल। और ये देखिए ये तो और ना, तो हमारे यहाँ कुछ भी ये दाल नहीं होती है। कई लोगों का कहना होता है ना लगातार कि आपके यहाँ दाल होती है तो कृपया भेज दीजिए। तो हमारे यहाँ दाल के नाम पे कुछ नहीं होता है। हमारे यहाँ एक ही चीज़ है, माल्टा। अगर माल्टा किसी को चाहिए तो आ सकता है, लेके जा सकता है। और अगर ज़्यादा मात्रा में चाहिए तो तीन रुपये पर दानी, मतलब एक माल्टा आपको तीन रुपये का पड़ेगा। रोड तक मैं भेज सकता हूँ, लेकिन वहाँ पर आपको आना पड़ेगा। तो कृपया जल्दी जल्दी हमारे यहाँ से माल्टे ले जाने का कष्ट करें, <laughs> क्योंकि बहुत सारे माल्टे हो गए हैं और इनको हमको बेचना है। मार्केट ले जाने से अच्छा है कि अगर कोई हमारा व्यूअर, हमारा सब्सक्राइबर, हमारी फैमिली मेम्बर का हमको मिल जाए तो उसको हम दे देंगे। और मैं ये बोल रहा हूँ कि रास्ते तक, मतलब जहाँ पर रोड है ना, वहाँ तक मैं आपके लिए इतना कर सकता हूँ भाई, तो इससे ज़्यादा तो क्या ही करना है। और अभी हमारे घर पे हैं माधव भाई और चाची, जो कि यहाँ से कलियो लेके जा रहे हैं।
क्या?
छोड़ू किधर तो
अच्छा। और ताई मेरे को डरा रही है कि ऐसे मत दिखा वाले लोग बोलेंगे वाले डंडा रख रखा हाथ में।
मत दिखाओ।
हाँ तो चलो अपने पहाड़ का यही प्यार प्रेम है कि मतलब गाँव में इधर उधर जाते हैं और अपना प्यार प्रेम बांटते रहते हैं, जबकि शहरों में ऐसा कुछ नहीं है। शहरों में ये होता है कि दूसरे को कोई पूछता भी नहीं है, लेकिन ये आते हैं तो अच्छा लगता है, नहीं? धन्यवाद आपको।
बाय।
बाय बाय बाय। और आ रहे हैं बात अब? हाँ। तो मैंने कुछ टाइम पहले आपको बोला था कि अब की बार हमारे गांव में काफ़ी सारे माल्टे हो रखे हैं। चौक पे भी आपने कई बार ये पेड़ देखा है, तो इस पेड़ से अभी माल्टे निकाले जा रहे हैं स्पेशल ताई के लिए। वैसे पेड़ भी ताई का है <laughs> लेकिन ताई यहाँ रहती नहीं है, तो क्या करें, ये पेड़ भी हमारे पास है। तो <laughs> और ताई विदेश यात्रा पर जा रही है, तो ये माल्टे निकाल के जा रही है।
बाल्टी सब ले जा रहे हैं।
किसी
तो ताई मुंबई में रहती है और कई लोग पूछ रहे थे मुंबई में कहाँ रहती है ताई?
कांदिवली।
कांदीवली में रहती है ताई। तो चले जाना ताई को ढूंढते ढूंढते <laughs> कांदीवली वाली ताई।
कांदिवली मत।
<laughs> भाग। ये पर सामान ये पर ये पर <laughs> ताई को लगा पता नहीं हम किस पे मार रहे हैं। और अभी हम चलते हैं अब पंगरोली की ओर क्रिकेट खेलने के लिए। और यहाँ देव बेचारी से काम कराया जा रहा है, यहाँ देखो। और आज हमारी टंकी पे ना कुछ प्रॉब्लम आ गई है, तो यहाँ से पानी बाहर बहुत कम निकल रहा है। उस पर शायद कुछ क्या बोलते हैं, मेंढका मुंडका मेंढक मुंडक लग गया।
मेरे लग गया मेरे
और ये देखो बाघ आ गया। तो अभी मैं पहुंच चुका हूँ पंगरोली स्टेडियम में, और वहाँ ऊपर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पर देखिए नंबरिंग हुई होगी, तो वहाँ पर लड़ाई चल रही है, मेरा ये नंबर मेरा ये नंबर। मैंने भाई साहब को बोला कि मेरे लिए भी कोई नंबर चुन लेना, तो देखते हैं मेरा कितना हुआ नंबर आता है। बहस चल रही है। हाँ हाँ जी,
मैं दूसरा तुम चौदह जन।
देख
मैं चौथा पक्की बात, पहला तो नहीं मैं।
पांचवा कुसु
ए तीसरा मैच।
पांचवा रे पांचवा।
यहाँ लड़ाई चल रही है खतरनाक वाली, और गणेश महाराज जी पहुंचे हुए हैं आज। <laughs> तो कोहली की बारी आ चुकी है और कोहली को घेर दिया गया है चारों साइड से। ओ एक वागण तक रन्नी है, रन्नी तक आए, वापिस एक कोहली वापिस। <laughs> तो चलिए हम आ चुके हैं पंगरोली से घर, और फिर यहाँ अंदर वाले कमरे में चलते हैं। और यहाँ पर हैं अपने बापूजी जो कि रो रहे हैं।
हेलो गाइस, वही क्यों
<laughs> क्यों रो रहे हो तुम? आंखों मींद रहे हो तुम?
वो तो बुढ़ापे का वो है असर है, थोड़ा धुआं हो रहा है,
<laughs> अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। और यहाँ दिखाऊं मैं तो बापूजी ने आज भी अरबी यहाँ पर छिलके रखी हुई है, तो इसके क्या बनेंगे? गुटके, उसके गुटके बनेंगे और साथ साथ में पितूल चीन हिंदुया छुमी की आज बनेगी सब्जी।
गुटके बनेंगे फिर।
और यहाँ अभी अभी ताई पहुंची है और ताई अपने साथ साथ ये लेके आई है, तो ये है कणकू।
और अच्छा ग्वालथिया <laughs> हमेशा कंफ्यूज रहता हूँ मैं इसमें। तो ये है वाला ग्वालथिया। तो अभी क्या करते हैं, घी भी आ चुका है तो ग्वालथिया का आनंद लेते हैं। और आज की जो वीडियो है वो इसी ग्वालथिया के साथ यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का ब्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा। ब्लॉग अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं प्रमोद रावत मिलता हूँ एक और नए शानदार ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय उत्तराखंड, जय भारत। और यहाँ देखिए ऐसे सपड़ा सपड़ी करके खिलाया जा रहा है भाई साहब को। <laughs> थोड़ा चावल।